नुशन दोस्तों क्या आपने रिख भी Amazon से समान मंगाया है कोई भी प्रोडक्ट मंगाया हो और उसके बाद आप उससे रिटर्न करना जाते हैं वड़ जब आपने रिटर्न डाली जो भी Amazon का एजेंट होता है जो भी आपको डिलिवरी करने आता है वही उसको रिटर्न पिकप करने आता है और उसने पिकप ना किया हो और कोई भी बहाना माव दिया हो आपको और आपको बाद में पर चलता है कि उसने customer end से ही आपके मलोग आपकी जरीए ही कहा की भई customer ने हमें दिया नगी प्रोडक्ट तो ऐसे से एक प्रॉडक्ट वह आप दे सकते हो एक से लिकुड कुलर होता है जो आपके से लगा होता है तो उसका लिकुड कुलड रही होदा तो यह हमें नहीं है तो इस उसकी उस टाइम पर हमने वीडियो नहीं बनाई और कई बार लोग कहते हैं कि हमारी वीडियो माँ बनाओं तो कोई दिक्कत नहीं है Amazon के पास आपके पास आपके पास अट्लिकेशन है Amazon वाला वहाँ पर आप customer care यह से बात का सकते हो आपको कोल भी करेंगे अगर आप चैट में बाल करें जाते तो चैट में बात हो जाती है तो घबराइए गामाज सबसे पहली बात अब यह जो प्रोड़क्ट मैंने वापिस करना है यह 20,000 रुपे का प्रोड़क्ट है तो जो लेने आया था भाई जो भ अचीजशा बाहन दरगा आया मैं स्वापने को ल से नहीं बात कि तो उस法 रहां कौनगे ऊसंपर मेंने क्या है , उसके बात की शिट्पों है तो अड़क्तों प्रोड़क्ट तुक्त नहीं नहीं रहए गया जो शोते हैं वहापस नहीं किया गया वंखिव और वियसे भी ई प्राइम मेंबर्स होते हैं वह बिल्कुल नाखुष नहीं देखते हैं और यह मेरी बिल्कुल जैनुवन चीज है ऐसा नहीं कि मैं कुछ जूट बोर रहा है कुछ गल्द को कि आपको मैं बता रहें चाहूंगा कि जितने भी आगे आप पीकप जैसा की माल लीजे मैं भी आत है कि यह हरया ना या इतनी बार भी जहां जहां आता है इसमें गलती सारी किसकी है वह हr है कि भाई अगर हमको कोई जिक्कत आ रही है तो Amazon ने उसको सोल्व करना है तो आप Amazon के कैसे करते हैं उसके लिए अगर आप चाहते तो वीडियो भी मैं बना दूंगा रिकोर्डिंग मैंने कर ली है बहुत अच्छे तरीके से बातित होती है अभी मेरा अभी रिटर्न नहीं हुआ आज स्तार अपरल है इसकी रिटर्न पिकप थी 16 अपरल 2021 की उन्होंने रिटर्न नहीं की तो उन्होंने मु बार रिटर्न फाइल की है अब कल 18 अपरल की तो कल जो भी आएगा अब उसने उन्होंने कहा है कि भाई कल वाला जो आएगा उसमें स्पेशल एची मैंशन की जाएगी कि जो पहले इसके आया था अमजोन एजेंट उसने जो भी डिलिवरी एजेंट था उसने रिटर्न पि उनकी जिम्मेवारी हैं एमजोन की और अब उन्होंने इसे रिटर्न कराना है और जितनी अमाउंड होती है हमारे जिस भी मैथट से हमने पेमंड किया था तो वहां पर रिफंड करवाना है तो हमने अपने क्रेडिट काट से रिफंड किया पेमंड कि थी इसकी तो और आप आप बैंक में payment करते हो तो वह आपका bank किसी भी bank के debit card से तो उस bank के debit card में आ जाएगा अगर आप cash में payment करते हो तो आपको उसमें bank account अपना डालना पड़ेगा कोई cash दिने नहीं आएगा पैसे आपके bank में आ जाएंगे तो जितने पैसे थे वह सारे आ जाएंगे और यह चीज़ें भाई बहुत जुरूरी हैं बहुत informative वीडियो है यह और मैं जो face कर रहा हूँ चाहिए आप मैंसले बता दे रहा हूँ को कि आप मैंसे बहुत लोगों के साथ यह चीज़ होती रहते होगी और मैं भाई एक genuine customer हूँ Amazon का यह चीज़ भी ध्यान में रखेगा अगर आप products मगाते रहते हैं तो वह सब चीज़ें उनको दिखती हैं तो अगर आप जैनूर्ण customer है तो वह आपकी help जरूर करेंगे यह चीज़ मैं आपको clear बतायता हूँ उसके लावा भाई मैं इस चीज़ें उताना चाहूंगा कि fraud करने कि आप मत कोशी किया करो कई लोग यह 20,000 वाला मैंने order किया था यह वाला जो है और इन्होंने मुझे 16,000 वाला लगबग यह 18,000 वह भेज दिया है ठीक है पहली बात तो यह और वह भी भेजा है पुराना बिल्कुल पुराना बैक तो यहां पर seller की गलती है अब इसमें क्या है कि मैं उसके जो भी product है पर जाके special comment भी करूंगा यह comment भी किया करो आप जाकर और यह चीज़ मैंने पहले किसी होगे comment में भी पढ़ी थी उसके साथ भी ऐसा हुआ था तो इस तरह क्या है कि आप जो feedback करते हो वहां पर comment करते हो वह बहुत ही ज्यादा valuable होता है तो जितने भी products लेते हो सब के ओपर comment किया करो कि क्या चीज़ सही है क्या गलत है आपका delivery जो experience है वह कैसा ही सब चीज़े matter करते हैं कि टाइम पर feedback बहुत जादा matter करता है Amazon number one company है पूरे वर्ड में ऐसे ही नहीं है हो customer support के वज़ा सही है आप customer नहीं उन्हें king बनाया है समझ रहे हो तो जितना बागे समाने हैं बागी सब समान सही है भाई बिल्कुल सही है चेक कर लिए हमने PC बेड़ भी कर लिया है केस रहे हमारा cabinet जो है वो भी आएगी gaming cabinet तो यह सारा समान उसमें मैं लगा दूँगा त आते हो कुछ भी मतलब कुछ भी तो अगर आपको भी कभी refund करने में या replace करने में दिक्कत आती है तो आप सीधा अपने customer support में जाकर वहां पर customer support होता है आपका Amazon application है बिल्कुल नीची आकर जो है वहां पर जाकर आप जरूर complete कीजिए आपको पूरी सायता मिलेगी और यह च प्रोलम नहीं आएगी यह सब Amazon की जिम्मेवारी है मैं satisfied था अब कल क्या होता वह भी मैं जुरूर बता बताऊंगा आपको कि कल अगर वह आता है कि लेकर जाता कि नहीं इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बैल आइकन भी दबा देना और हमारे जो टेक चैनल है सब्सक्राइब कर लेना आपके लिए बहुत ज्यादा इंफर्मेटिव चीज़े आती है और यह चीज़ मैं बता रहा हूं आपने विससे पहले किसे के पास अच्छे स्ट्राइक करते देखा होगा तो वीडियो को लाइक भी कीजेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक श ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजेगा थैंक्स वर वोचिंग गाइज बाबाए